हेलो बच्चों, कैसे आप सब? होपफुली सब अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, है ना। तो चलिए देखिए, आज हम class 12 के एलिमेंट बुक में से चैप्टर नंबर 11 जो कि डिफरेंशियल इक्वेशन का चैप्टर है, उसके फिफ्थ एक्सरसाइज का 11 टू 15 क्वेश्चंस करने वाले हैं। होपफुली आपको अब तक के क्वेश्चन समझ आए होंगे, अब तक की एक्सरसाइजेस समझ आई होंगी। इस होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन पे काम करना आपको समझ आया होगा कि किस तरह के पैटर्न से हम थ्रू आउट काम करते आ रहे हैं, है ना। फिर भी अगर किसी तरह का डाउट रहा है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर कर सकते हैं। तो चलिए इलेवेंथ क्वेश्चन की शुरुआत कर देते हैं। ओके, इलेवेंथ क्वेश्चन, चलिए देखिए क्या है। X y d y by d x is equal to x square minus y square. तो यहाँ से हम d y by d x को वन साइडेड कर लेते हैं, तो क्या बच रहा है, x square minus y square divided by x y. Okay, so हम लिख सकते हैं हम which is a homogeneous differential equation, है ना। उसके बाद हमारा क्या स्टेप होगा, हम y की जगह we x substitute कर रहे हैं। सो, अब इसमें हम with respect to x derivative करें तो ये बन रहा है d y by d x, first same second का डेरिवेटिव, then second same first का डेरिवेटिव, राइट। सो ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन है, तो इसमें क्या चेंजेस आए। सो फ्रॉम वन हमारे पास d y by d x की जगह आ गया v plus x d v by d x and x square minus v square, v square sorry y square, उसकी जगह v square x square divided by x into v x, right. Numerator में हमने एक्स स्क्वेयर कॉमन लिया तो one minus v square, denominator में भी x into x, x square बन जाएगा इंटू we है, एक्स स्क्वेयर से एक्स स्क्वेयर कैंसिल। अब यहाँ से लेफ्ट हैंड साइड से जो v है वो हमने दूसरी तरफ शिफ्ट कर दिया। अब उसका ले लेते हैं एलसीएम। सो एलसीएम लें तो v LCM आ गया, यहाँ one minus v square and minus v square, और हेयर इट्स सेम. तो इसको कंबाइन करें तो ये हमारे पास अब क्या बच रहा है, one minus two v square divided by v. Okay, अब वेरिएबल सेपरेबल की तरह हम इसको शिफ्ट कर लें, one minus two v square d v and one by x d x, है ना। तो अभी देखिए नीचे क्वाड्रेटिक के ऊपर लीनियर है, दैट मीन्स कि नीचे का डेरिवेटिव हम ऊपर एडजस्ट कर सकते हैं। तो नीचे का डेरिवेटिव देखें तो क्या आएगा, माइनस फोर वी आएगा, दैट मीन्स कि इसको माइनस फोर की ज़रूरत है, है ना। तो एक integration लगा ही लेते हैं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स।
तो हमने क्या किया, माइनस फोर से मल्टीप्लाई एंड माइनस फोर से डिवाइड कर दिया। D v is equal to integrating one by x d x. So ये बन गया कुछ log of denominator is equal to log of linear plus, ये दोनों log में है तो इसको भी कांस्टेंट को भी log में मान लेते हैं। ऐसा करते हैं, ये जो पावर है इस पावर को ऊपर ले जाते हैं तो ये क्या बन जाएगी, वन माइनस टू वी का whole whole power minus one by four, है ना। और log x को इधर लाना चाहिए, इधर ला सकते, बाकी उधर भी रहेगा, क्या दिक्कत है। ऐसा करते हैं log x और log c को कंबाइन कर लेते हैं, log c into x हो जाएगा। Log a plus log b की प्रॉपर्टी हमने यहाँ पर यूज़ कर दी। मैं नॉर्मली बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो बोल देता हूँ, लेकिन उसको हमें मेंशन करना होता है, ठीक है। तो चलिए v की जगह दोनों तरफ log भी हटा देते हैं और v के रिप्लेसमेंट में v की वैल्यू भी रखते हैं। सो वी स्क्वायर क्या बन जाएगा, y square upon x square, और होल पावर हमारे पास माइनस वन बाई फोर है is equal to c x. या तो अब हम ये कर सकते हैं कि बोथ साइड चार पावर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं ताकि ये वन बाई फोर पावर जो है वो ख़त्म हो जाए, है ना। इधर चार पावर लग जाएगी राइट हैंड साइड को, क्लियर। तो ऐसा ही कर लेते हैं, चलिए। <clears throat> या आप यूँ कहिए कि एक तरफ से अगर आप ये जो माइनस वन फोर्थ पावर है हटाएंगे तो दूसरी तरफ जो है ये माइनस फोर पावर बन जाएगी, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ तो हमने ले लिया एलसीएम, ये बन गया x square minus two y square. Okay, so x square minus two y square upon में एक्स स्क्वेयर और इज इक्वल टू में इसको हम ऐसा लिख सकते हैं one upon c raise to power four and x raise to power four. Negative power थी तो मैं पॉजिटिव में ले आया नीचे। अब एक्स स्क्वेयर से यहाँ पर एक एक्स स्क्वेयर कैंसिल हो सकता है, है ना। तो सारा सब कुछ एक तरफ ही शिफ्ट कर लेते हैं। ऐसा करते हैं c raise to power four x raise to power four मैंने लेफ्ट साइड में ही शिफ्ट कर लिया है। ओके, सो अब एक्स स्क्वायर से एक्स की पावर फोर कैंसिल करें तो c raise to power four x square बच जाएगा और x square minus two y square और इज इक्वल टू में वन बचा। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, रिक्वायर्ड सॉल्यूशन। क्लियर। चलिए, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्या गिवन है, <clears throat> x square plus x y d y X square plus x y d y और इज इक्वल टू में क्या है, x square plus y square d x. Okay, x square plus y square into d x. तो यहाँ से अब ऐसा कर लेते हैं कि d y by d x को अलग कर लिया, तो बाकी x square plus y square divided by x square plus x y and which is a homogeneous differential equation, है ना। So put y is equal to v x, so that हमारे पास differential formation d y by d x किसके इक्वल हो जाएगा, v plus x d v by d x, right. इसको हमने वन बोल दिया। सो देयरफॉर फ्रॉम वन हमें क्या स्ट्रक्चर मिल रहा है, v plus x d v by d x is equal to x square plus y square. तो वाई स्क्वेयर की जगह v square x square divided by x square plus x, y की जगह v into x. सो अब डिनोमिनेटर से हमने क्या किया, एक्स स्क्वेयर कॉमन ले लिया तो वन प्लस वी स्क्वेयर बचा एंड डिनोमिनेटर में भी एक्स स्क्वेयर कॉमन लिया तो वन प्लस वी बच रहा है, और लेफ्ट हैंड साइड से जो एक वी है वो हमने दूसरी तरफ शिफ्ट कर लिया। तो यहाँ हमारे पास एक्स स्क्वेयर से तो एक्स स्क्वेयर कैंसिल, अब एलसीएम क्या आ गया, वन प्लस वी, ऊपर वन प्लस वी स्क्वेयर है, माइनस वी वन से करेगा तो minus v, minus v v से करेगा तो माइनस वी स्क्वेयर, तो plus v square minus v square cancel, यहाँ x d v by d x. अब सेपरेट कर लें, वन प्लस वी न्यूमरेटर में आ जाएगा, वन माइनस वी डिनोमिनेटर में, डी वी की तरफ आ गए, एक्स हमने दूसरी तरफ कर लिया, राइट। अब इंटीग्रेटिंग बोथ साइड कर लेते हैं, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। सो हमारे पास क्या बच रहा है, देखिए अब नीचे जो पोर्शन है, ऊपर नीचे की डिग्री जो है वो बिल्कुल सेम है, है ना। तो ऐसे सिचुएशन में हम नॉर्मली क्या करते हैं कि एग्जैक्ट जैसा नीचे है वैसा ही हम ऊपर भी बनाते हैं, है ना, ताकि कुछ पोर्शन तो सिंप्लीफाई हो जाए। तो ऐसा करते हैं, माइनस से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया दो बार, बाहर भी दिखा दिया और अंदर न्यूमरेटर में देखो मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो नीचे माइनस वी जैसा तो बन गया। फिर चलिए अगले स्टेप में ही कर देंगे, यहाँ one by x d x. तो अब ऐसा करते हैं कि इस माइनस वन को तो मैंने रख लिया साइड में, इस माइनस वी के साथ मैंने एक ऐड कर लिया और एक सब्ट्रैक्ट कर लिया, ठीक है। नीचे one minus v d v integration one by x d x, ऐसा है। सो अब ये देखिए, मैं वन माइनस वी के साथ इसको अलग सेपरेट कर रहा हूँ, dv, और माइनस के साथ ये माइनस टू जो है इसके साथ ये डिनोमिनेटर अलग सेपरेट कर दिया। फिलहाल वैसे हम राइट हैंड साइड का integration कर सकते थे, पर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तो ये कैंसिल, क्या बचा वन, और वन का integration क्या होता है वेरिएबल, है ना। माइनस माइनस ये प्लस टू हो जाएगा, ये दो माइनस की बात कर रहा हूँ, टू कोफिशिएंट है, वन अपॉन लीनियर का क्या होगा, वन अपॉन लीनियर का हो जाएगा लॉग ऑफ लीनियर, लेकिन जो लीनियर है उसका डेरिवेटिव देखो माइनस वन आएगा, तो ये बाहर वाले प्लस को माइनस बना देगा, और इज इक्वल टू में क्या है log of x and plus c. अब सी रख देते हैं क्योंकि और तो इतना कुछ है नहीं हमारे पास, क्लियर। तो और क्या एडजस्टमेंट की जा सकती है, और तो कुछ खास एडजस्टमेंट नहीं हो सकती है, तो ऐसा ही करते हैं, हम दोनों लॉग वाले एक तरफ कर लेते हैं, है ना। चलिए ऐसा ही कर लेते हैं, माइनस लॉग वन माइनस वी का होल स्क्वायर, मैं ये दो पावर इसके ले गया, मतलब दो मल्टीपल में जो था वो पावर में ले गया। लॉग ऑफ एक्स को लेफ्ट में लेके आएंगे तो माइनस में आ जाएगा, ये माइनस का भी दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस का भी हो जाएगा, और प्लस सी वहाँ पहले से ही है, ठीक है। सो अब देखिए दोनों सेम साइन के हैं, दैट मीन्स कि ये दोनों क्वांटिटीज़ आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। So log of a into b और इज इक्वल टू में वी प्लस सी है ही, है ना। हम्म, और क्या किया जा सकता है, बस अब v की जगह एक बार v की वैल्यू रख लेते हैं, उसके बाद कुछ देखते हैं। So minus log of x one minus v की वैल्यू y बाई एक्स का होल स्क्वायर है is equal to y by x plus c. वैसे हम इतना छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बस हल्की फुल्की एडजस्टमेंट करके देख लेते हैं, कुछ एडजस्टमेंट होती होगी तो कर लेंगे। देखिए x माइनस वाई का whole square and y by x plus c. So minus log of, जहाँ तक पेज ख़त्म हो रहा है वहाँ तक कर लेते हैं, ठीक है। सो, अब मैं ये कर रहा हूँ कि x मल्टीप्लाई, ऊपर मैंने पावर अलग सेपरेट कर ली न्यूमरेटर के साथ और डिनोमिनेटर के साथ अलग कर ली, ठीक है। अब आप नोटिस करोगे कि न्यूमरेटर में एक x और यहाँ ये दोनों आपस में कैंसिल हो गए, तो बस और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, इसको एज इट इज़ छोड़ देते हैं बस। अब वैसे तो एडजस्टमेंट देखिए कितनी भी कर लीजिए वो भी कम ही है, है ना। तो ये हो गया हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन का सॉल्यूशन। क्लियर। चलिए नेक्स्ट करते हैं थर्टींथ। क्या है, d by d x already अलग है, बस इस बार हमें रूट नज़र आ रहा है। तो ऐसी सिचुएशन में आप रूट के अंदर की डिग्री देखिए, जो रूट के अंदर की डिग्री है ना उसका कर दीजिए हाफ रूट की वजह से, क्योंकि रूट एक्चुअल में बेसिकली कितनी पावर होती है, हाफ पावर होती है, है ना। तो अंदर दो डिग्री है तो उसकी हाफ वन, तो वन डिग्री, ये भी वन डिग्री, ये भी वन डिग्री, तो ये एक क्या नाम है होमोजेनियस की पहचान ही है। तो दैट मीन्स कि हम जो नॉर्मल काम करते हैं वही इस पर भी करने वाले हैं। क्लियर। तो which is a homogeneous differential equation. तो डायरेक्टली अब हम इसमें सब्सटीट्यूशन का काम कर लेते हैं। ये पहले से d y by d x एक तरफ है इसमें। सो, ये वाली जो लाइन है ये हमें बार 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 यूज करनी पड़ती है। ऐसा करता हूँ इस बार मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ, है ना, so that so d y by d x किसके इक्वल हो जाएगा, v plus x d v by d x, क्योंकि एक यही तो लाइन है जो हर क्वेश्चन में एज इट इज़ यूज़ होती है, कोई चेंजेस है ही नहीं इसमें, है ना। तो देयरफॉर इसको हमने क्या बोल दिया, हमारी वन। देयरफॉर फ्रॉम वन क्या सिचुएशन बन रही है, v plus x d v by d x is equal to root के अंदर x square minus y square, y यानी कि वी स्क्वेयर एक्स स्क्वेयर, फिर plus v into x and divided by x है। क्लियर। सो एक बार देख लेते हैं। देखिए रूट के अंदर से एक्स स्क्वेयर कॉमन लिया तो रूट के बाहर आके वो सिंपल एक्स बन जाएगा और अंदर क्या बचा सिर्फ वन माइनस वी स्क्वेयर और प्लस वी एक्स है। अब डिनोमिनेटर में हमारे पास एक एक्स ऑलरेडी है, तो अभी के लिए तो मैं इसको एज इट इज़ रख लेता हूँ। सो, अब आप नोटिस करोगे कि डिनोमिनेटर में जो एक्स है वो इस वाले एक्स को भी डिवाइड करेगा और इसको भी, दोनों को डिवाइड करता है ना। तो बेसिकली हमारे पास बचा क्या, वन माइनस वी स्क्वेयर और प्लस का भी बच गया, लेकिन जो लेफ्ट में वी था वो इधर आकर क्या करेगा, माइनस, तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे। इधर हमारे पास सिर्फ x d v by d x बच रहा है। क्लियर। अब शिफ्टिंग का काम करने, one upon root one minus v square and d v, और इधर क्या आ गया one upon x d x. अब इंटीग्रेटिंग बोथ साइड करें, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, सो हमारे पास ये डायरेक्ट फॉर्मूला ही बन गया। किसका फॉर्मूला बन रहा है, ये हमारे पास बन रहा है फॉर्मूला साइन इनवर्स का, है ना। और ये तो हर बार की बात है, वन अपॉन एक्स, ये तो आपको रट गया होगा अब तो। तो ये किसका बन जाता है, यह आ जाता है साइन इनवर्स वी, और ये बन गया log of linear plus c। अब वी की जगह वी की वैल्यू रख दें यहाँ पे, क्या बन जाएगा sine inverse y by x, और यहाँ है log of linear x plus c. ये आ गया हमारा किसका सॉल्यूशन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, है ना। चलिए होपफुली समझ आ रहे होंगे क्वेश्चंस। किसी तरह का डाउट रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्या है, टू रूट के अंदर है एक्स वाई माइनस एक्स, फिर d y by d x, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या गिवन है, two root x y minus x, x था या वाई था माइनस के बाद, देखते हैं, and d y by d x और प्लस में तो वाई था, वो तो ध्यान है, इसको कंफर्म कर लेते हैं एक बार, यही है क्या, माइनस एक्स था, ठीक है, एंड वाई, ओके। तो सबसे पहला काम हमारा क्या है कि d y by d x एक तरफ करना है ना, तो पहले तो two root x y minus x d y by d x, y को उधर ले गए तो माइनस वाई। अब d y by d x की वैल्यू निकालें तो ये किसके इक्वल आ रही है, minus y two root x y minus x. ये ऊपर का माइनस आप नीचे एडजस्ट करना चाहें तो ये इसको पॉजिटिव बना देगा और इसको नेगेटिव बना देगा, क्लियर। तो चलिए कोई बात नहीं, हम ऐसे ही रहने देते हैं। तो अब हम यहाँ पे लिख सकते हैं which is a homogeneous differential equation, और होमोजीनियस है सो अब हम यहाँ पर ये वाला काम स्टार्ट कर सकते हैं, है ना। देयरफॉर इसको हम अपनी इक्वेशन वन मान के चलते हैं। देयरफॉर फ्रॉम वन क्या स्ट्रक्चर बन रहा है, v plus x d v by d x is equal to minus v x, denominator में क्या है two root x into v x minus x, है ना। फ़िलहाल ये सेम ही रहेगा क्योंकि एक बार तो हमें रूट से वैल्यू बाहर निकालने में ही टाइम लग जाने वाला है। सो, देखिए माइनस वी एक्स डिनोमिनेटर में देखिए ये एक्स स्क्वेयर बन गया और एक्स स्क्वेयर का रूट क्या होता है, एक्स होता है, तो रूट के अंदर क्या बचा, सिर्फ वी बच गया माइनस एक्स। अब डिनोमिनेटर में से हम एक्स कॉमन लें तो देखिए हमारे पास क्या बच रहा है, एक्स हमने कॉमन लिया डिनोमिनेटर से तो two root v minus one बच रहा है और ऊपर माइनस वी एक्स है, एक एक्स एक एक्स कैंसिल। अब जो लेफ्ट में वी है उस वी को शिफ्ट कर लेते हैं, तो two root v minus one और माइनस वी है ही, वो वी इधर आकर माइनस करेगा। अब उसका एलसीएम लेना बाकी है, राइट।
चलिए एलसीएम लेते हैं, तो एलसीएम हमारे पास क्या आ गया, two root v minus v. तो देखिए माइनस वी तो इसका पार्ट पहले ही है, इससे मल्टीप्लाई करेगा तो two v raise to power three by two और माइनस माइनस प्लस वी बन जाएगा, और ये दोनों आपस में कैंसिल। तो अब इनको वेरिएबल सेपरेबल मेथड से शिफ्ट करें तो टू रूट वी और माइनस वी तो न्यूमरेटर बन गया, और माइनस का two v raise to power three by two ये डिनोमिनेटर डी वी, और इधर बन गया one by x d x, है ना। अब इंटीग्रेटिंग बोथ साइड वाला काम करें, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। सो देखिए integration के साथ साथ हम सेपरेट कर लिया, डिनोमिनेटर में एक ही टर्म है तो वो इसको भी डिवाइड करेगी और इसको भी डिवाइड करेगी, है ना। तो फर्स्ट टू रूट को डिवाइड करते तो टू से टू कैंसिल, माइनस मैंने ऊपर शिफ्ट कर दिया, ऊपर वी की देखिए हाफ पावर है और नीचे वी की थ्री बाई टू पावर है, तो बेसिकली हमारे पास बचा क्या, नीचे एक वी बच गया, है ना। और फिर माइनस और ये माइनस, ये दोनों माइनस मिलके क्या बन जाएंगे, प्लस, <clears throat> ठीक है। और एक वन बाई टू मैंने बाहर लिख लिया, यहाँ वी की वन पावर है और नीचे half, one and half power है, तो नीचे कितनी पावर बच गई, नीचे हाफ पावर बच गई, है ना। या तो इसको ऐसे लिख लीजिए या रूट में लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ one upon x d x है, क्लियर। सो अब देखिए वन अपॉन लीनियर क्या होता है, ये तो लॉग ऑफ लीनियर हो जाएगा, प्लस यहाँ क्या है, यहाँ हमारे पास वही लॉजिक लग जाएगा, कौन सा, कि एक तो साइन चेंज और ऊपर से पावर एक कम और उसी से डिवाइड, है ना, ठीक है। या हम एक और वो तरीका कर सकते हैं कि आ, अरे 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 एक सेकेंड, एक गड़बड़ हो गई यहाँ पर, डिनोमिनेटर में मैंने एलसीएम लेते हुए गड़बड़ कर दी, two root v minus one है और मैंने यहाँ पर माइनस वी लिख लिया, माइनस वन, लेकिन मैंने यहाँ पर सही किया है, ये सही है, ठीक है। यानी कि शिफ्टिंग में यहाँ गड़बड़, तो वन को जब डिवाइड करेंगे तो माइनस से माइनस कैंसिल, वन बाई टू, ये थ्री बाई टू पावर ही रहेगी, थ्री बाई टू, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, हम ऊपर शिफ्ट करने वाले तरीके की बजाय डायरेक्ट ही कर रहे हैं। देखिए क्या, एक तो साइन चेंज, ठीक है, फिर नीचे एक पावर कम, तो थ्री बाई टू से एक पावर कम करोगे तो हाफ बचेगी, और उसी हाफ पावर से मल्टीप्लाई करना है, है ना। तो देखिए ये टू से तो ये टू कैंसिल हो गया, और इज इक्वल टू में यहाँ क्या बच गया, log of linear plus c. तो बेसिकली हमारे पास एक बार बचाएं तो क्या क्या बच गया, लॉग ऑफ वी बच रहा है, ठीक है, लॉग ऑफ v और ये माइनस को आगे लिख लेते हैं और वन अपॉन we बच रहा है, या रूट भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए ऐसा करते हैं, रूट में लिख देते हैं और इज इक्वल टू में log of x plus c, clear. चलिए v की जगह v की वैल्यू रखते हैं। देखिए माइनस लॉग ऑफ क्या बन जाएगा y बाई एक्स, यहाँ क्या बन जाएगा root y by root x, तो बाई रूट एक्स ऊपर चला जाएगा और log of x plus c हमारे पास ऑलरेडी है, है ना। तो अभी देखिए इस लॉग की प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज करते हैं, देखिए कुछ ना कुछ तो इफेक्ट पड़ेगा। तो log of a upon b क्या होता है, log of a minus log of b होता है, लेकिन एक माइनस बाहर भी है तो वो इस माइनस को प्लस बना देगा, लॉग ऑफ बी, और ये minus root x divided by root y पहले से ही है, और इज इक्वल टू में देखिए log of x plus c, ये देखिए दोनों तरफ से लॉग एक्स कैंसिल, हमारे पास ये दो चीज़ें बच गई। आप इनमें से दोनों में जो माइनस है उस माइनस को शिफ्ट कर सकते हैं, चाहें तो ख़त्म कर सकते हैं। तो ये बन जाएगा log of y plus root of x upon y is equal to minus c, या माइनस सी की जगह आप सी वन कुछ और चेंज कर दो, ठीक है, कि भाई माइनस हमने चेंजेस किए ना कि लेफ्ट और राइट साइड में हमने माइनस पे इफेक्ट दिखा दिया है, क्लियर। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर, कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 14, क्लियर। चलिए नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 15, क्या है, x cube minus three x y square, ठीक है। चलिए देखते हैं, शिफ्टिंग करते हैं पहले तो। So d y by d x, d x उस तरफ ले गया लेफ्ट से राइट में, तो डिनोमिनेटर में, so x cube minus three x y square, तो मेरे को ये इस तरफ लेके जाने पड़ेंगे ना डिवाइड में, तो ये बन गया हमारा y cube minus three x square y, clear. So अपना which is homogeneous differential equation, उसके बाद अपना यही स्टेप, ये अपनी इक्वेशन 1 है। देयरफॉर फ्रॉम 1 क्या स्ट्रक्चर बन रहा है, ये बन रहा है v plus x d v by d x is equal to x cube, actually x cube minus three x into y square है, दैट मीन्स कि v square x square, and denominator में वी क्यूब वाई क्यूब है, so v cube into x cube minus three x square into y यानी कि वी एक्स, क्लियर। सो अभी के लिए देखिए न्यूमरेटर में भी एक्स क्यूब कॉमन आ रहा है, क्या बच गया one minus three v square बच रहा है ना, और डिनोमिनेटर में क्या कॉमन आ रहा है वही एक्स क्यूब, तो क्या बच रहा है v cube minus three v, है ना। सो हमने v को दूसरी तरफ शिफ्ट कर लिया, एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट गया। अब राइट हैंड साइड में हम ले लेते हैं एलसीएम। सो एलसीएम लें तो एलसीएम आ रहा है v cube minus three v, तो ऊपर one minus three v square as it is minus v cube को वी से किया तो v raise to power four और minus minus plus three v square. तो ये तो चलो अच्छी बात है, ये कट गए। यहाँ लेफ्ट साइड में हमारे पास d v by d x बच रहा है। चलिए शिफ्टिंग करते हैं फिर। So v cube minus three v divided by one minus v raise to power four d v is equal to one upon x d x, right. ऐसा कुछ स्ट्रक्चर जो है वो हमारे पास बन गया है। अब मेरे को ये देखना है कि कैसे किया जा सकता है। ये काफ़ी लेंथी प्रोसेस मेरे को लग रही है। बाय पार्शियल से ही आई होप ये हो पाएगा। नीचे का डेरिवेटिव ऊपर बनाने का कोई फ़ायदा तो होगा नहीं, क्योंकि देखिए डिनोमिनेटर में तो हमें पार्शियल लगाना ही लगाना है, तो क्यों हम अपना एक्स्ट्रा टाइम जो है वो ख़राब करें नीचे का डेरिवेटिव ऊपर बनाने में, है ना। तो चलिए करते हैं, और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास। मैं थोड़ा ये सोच रहा था कोई और तरीका निकल कर आ जाए यहाँ पर। सो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, हमारे पास integration का साइन लग गया, v cube minus three v, three v and denominator में देखिए इसको फैक्टराइज करें तो आई थिंक इसके फैक्टर एक one minus v, one plus v and one plus v square ये बनेंगे d v and one upon x d x, ठीक है। तो अब इसको बाय पार्शियल ही किया जा सकता है अनफॉर्चुनेटली, और कोई ऑप्शन यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा है। इसको हम टू बोल देते हैं, ठीक है। आई थिंक एक्स्ट्रा पेज की हमें ज़रूरत पड़ने वाली है यहाँ पर। सो नाउ लेट लेट करते हैं। देखिए v cube minus three v divided by ये जो भी हमारे पास one minus v, one plus v and one plus v square is equal to one minus v, दूसरे में वन प्लस वी, तीसरे में वन प्लस वी स्क्वेयर। तो ऊपर लीनियर, नीचे सॉरी नीचे लीनियर है तो ऊपर कांस्टेंट, नीचे लीनियर है तो कांस्टेंट, नीचे क्वाड्रेटिक है तो लीनियर, है ना, C v plus d. So left hand side तो as it is, left hand side में कोई चेंजेस नहीं होंगे। राइट हैंड साइड में अब एलसीएम लेना है। सो एलसीएम लेते हैं, एलसीएम क्या आएगा, one minus v, one plus v and one plus v square. So काफ़ी लेंथी काम होने वाला है। हाँ, चलिए, और कोई ऑप्शन है नहीं हमारे पास। वन प्लस वी स्क्वेयर और बी में क्या मल्टीप्लाई करेगा, one minus v and one plus v square का प्रोडक्ट, और सी वी प्लस डी में क्या मल्टीप्लाई करेगा, ये मल्टीप्लाई करेगा वन माइनस वी स्क्वेयर, है ना। ये दोनों मल्टीप्लाई करने थे एक्चुअली, तो इन दोनों का product one minus v square ही होगा, राइट। दोनों का डिनोमिनेटर आपस में कैंसिल। हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड में तो सिर्फ v cube minus three v बच रहा है। या तो एक काम करते हैं, एक दूसरा तरीका यूज करते हैं। देखिए, put v is equal to one रखते हैं दोनों तरफ, तो क्या इफेक्ट पड़ता है। तो देखिए one cube minus three into one is equal to में क्या जाएगा, a one plus one and one plus one square, और यहाँ पर b one minus one and one plus one का square, and in the same way C v plus d इसमें वन माइनस वन का स्क्वायर। तो आप नोटिस करो, देखो one minus one zero, zero को किसी से मल्टीप्लाई करोगे जीरो, तो ये पूरी टर्म जीरो बन गई। इन द सेम वे ये भी वन माइनस वन जीरो है, तो यानी कि ये पूरी टर्म भी जीरो बन गई। तो बेसिकली हमारे पास बचा क्या, लेफ्ट हैंड साइड में देखिए one minus three minus two बच रहा है, और यहाँ पर one in plus one two, one plus one two, two into two four, तो फोर ए। तो यहाँ से हमारे पास देखो ए की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन बाई टू के इक्वल आ रही है। ये छोटा पड़ जाता है नॉर्मली एक्चुअली, ठीक है। सो अब इसी तरीके से मैंने ये भी ये वन ही क्यों रखा, मैंने एक्चुअली फैक्टर्स उठाए, जैसे ये एक फैक्टर नज़र आ रहा है, यहाँ से v की वैल्यू निकाली, ऐसे ही अब मैं ये फैक्टर उठा लेता हूँ, यहाँ से v की वैल्यू हम क्या रख सकते हैं, माइनस वन रखें तो कुछ और सिचुएशन बन सकती है। देखिए put v is equal to minus one, तो अब आप नोटिस करोगे इसी में ही हम रख रहे हैं, तो minus one cube minus three time of minus one और इज इक्वल टू, देखिए माइनस वन इसमें रखा ये जीरो, माइनस वन इसमें रखेंगे ये भी जीरो हो जाएगा क्योंकि माइनस वन का स्क्वायर वन और वन माइनस वन जीरो है ना। तो बेसिकली हमारे पास जो बी वाला जो पोर्शन है वो बचेगा वन माइनस माइनस वन, तो जो कि प्लस हो जाएगा, and then one plus minus one का स्क्वायर वन, तो यहाँ से हमारे पास क्या आ रहा है माइनस वन और plus three is equal to वही फोर बी, तो दैट मीन्स कि बी की value I think two by four यानी कि वन बाई टू आ रही है। क्लियर। अब सी ओ डी की वैल्यू निकालने के लिए हम कुछ ऐसा रखें कि भाई ए और बी ख़त्म हो जाए, जो कि पॉसिबल नहीं होगा, तो वी स्क्वेयर को हमें माइनस वन रखना पड़ेगा, लेकिन वी स्क्वेयर को माइनस वन रखने का कुछ फ़ायदा है नहीं, तो ऐसा करते हैं कि कंपेयर ही करते हैं, कंपेयर द कोफिशिएंट्स ऑफ, देखिए सी कहाँ कहाँ आएगा, सी आएगा एक तो वी के वी में, इसको ध्यान से देखें तो सी वी को वन से मल्टीप्लाई करें तो सी आ सकता है उसमें, है ना, सिर्फ वी के। So comparing coefficients of v, हाँ कोफिशिएंट ऑफ वी, तो लेफ्ट हैंड साइड में देखोगे तो वी का कोफिशिएंट आई थिंक सिर्फ माइनस थ्री है, राइट हैंड साइड में वी का कोफिशिएंट कुछ बनना चाहिए, बिल्कुल बनना चाहिए। देखिए ये वी जब वन से मल्टीप्लाई करेगा तो वी आएगा और उस वी के मल्टीपल में ए भी आएगा, तो दैट मीन्स कि ए आ गया। अब यहाँ कोई वी का कोफिशिएंट बन सकता है, बिल्कुल बनेगा। माइनस वी को जब वन से करोगे तो माइनस वी, माइनस वी को बी से भी मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास माइनस का बी आ रहा है, ठीक है, दोनों की वैल्यू है हमारे पास। और सी को ध्यान से देखें तो सी वी को वन से करें तो वी बनेगा, है ना, आ, तो ये आ गया प्लस का सी। तो अब हम यहाँ पर ये करते हैं कि ए और बी की वैल्यूज़ जो हैं वो सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। ए की वैल्यू है माइनस हाफ, फिर माइनस बी की वैल्यू है हाफ, तो प्लस सी, तो minus half minus half minus one minus one इधर आकर क्या करेगा प्लस वन, तो minus three plus one minus का टू, सो सी की वैल्यू आ रही है माइनस टू। क्लियर। इसी तरीके से अब हम कोफिशिएंट ऑफ वी स्क्वायर को कंपेयर कर लेते हैं, comparing coefficient of v square. क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अब ये देखिए डी जो है ना कांस्टेंट को कर लेते हैं, ठीक है, वो आसान पड़ेगा, है ना। कांस्टेंट को कंपेयर करते हैं, comparing constant term, constant term, ठीक है, एक पेज इंक्लूड कर लेते हैं।
ठीक है, देखिए कांस्टेंट टर्म को कंपेयर करें तो लेफ्ट हैंड साइड में तो कांस्टेंट क्या है, जीरो है। राइट हैंड साइड में कांस्टेंट देखिए वन को वन से मल्टीप्लाई करने से कांस्टेंट बनेगा और उसके साथ आएगा ए, तो यानी यहाँ आ गया ए। आपको ये चीज़ें नई तब लग सकती है अगर आपने integration में ये नहीं किया हो तो, ठीक है। अगर आप integration में कर चुके हैं तो आपको कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली। ये वन को वन से करें तो इसके साथ है बी, चलिए प्लस बी, ठीक है। डी के साथ अकेला वन ही है और कोई कांस्टेंट बनेगा नहीं बनेगा आई थिंक, तो प्लस डी, इसकी वैल्यू तो मेरे ख्याल से जीरो आने वाली है, क्योंकि देखिए ए की वैल्यू है माइनस हाफ, प्लस बी की वैल्यू है हाफ, प्लस डी, तो ये दोनों तो कट गए, तो डी की वैल्यू किसकी इक्वल आ रही है, जीरो की इक्वल आ रही है, है ना। देयरफॉर हम इसको कोई नाम दे देते हैं फ्रॉम टू से, है ना। तो फ्रॉम टू से हम इसको, यानी कि इसको ऐसा लिख सकते हैं, बस इसमें ए बी सी डी की वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है, ठीक है। सो फ्रॉम टू, सॉरी टू, हमारे पास क्या स्ट्रक्चर बन जाएगा, integration का साइन ए माइनस हाफ, उसके साथ है वन माइनस वी, है ना। ये देखिए a upon one minus v, b के साथ है वन प्लस वी और बी की वैल्यू है half, so plus one by two one plus v, and then c x plus d है और सी की वैल्यू देखिए क्या है माइनस टू, उसके साथ है एक्स प्लस डी, डी की वैल्यू जीरो है और इसके नीचे था वन प्लस वी स्क्वेयर। तो इस कंप्लीट का integration और फिर वन बाई एक्स का integration, है ना। होपफुली इतनी मेहनत कर रहे हैं, होपफुली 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 सब सही हो, मोस्ट प्रोबेबली <laughs> लग तो रहा है, होना चाहिए। तो चलिए करते हैं integration. देखिए माइनस वन बाई टू तो फिलहाल as it is, one upon linear का क्या हो जाएगा लॉग ऑफ लीनियर, लेकिन लीनियर का डेरिवेटिव क्या आएगा माइनस वन, क्योंकि माइनस वी का डेरिवेटिव माइनस वन, जो कि इस माइनस को क्या कर देगा प्लस, ठीक है। देन फिर से वन बाई टू क्या आ जाएगा लॉग ऑफ लीनियर, है ना। देन माइनस, ओ सॉरी यहाँ एक्स नहीं वी। अभी देखिए वी स्क्वेयर का डेरिवेटिव क्या होता है टू वी होता है, एग्जैक्टली ऊपर है, इस माइनस को तो बाहर ले लिया, तो ये क्या जाएगा लॉग ऑफ डिनोमिनेटर और इज इक्वल टू में क्या है, लॉग ऑफ एक्स। तो कांस्टेंट को भी लॉग में मान लें, लॉग ऑफ सी। तो यहाँ जहाँ तक पॉसिबल है वहाँ तो ऐसा करते हैं कि इनको जैसे हाफ पावर है इसको हाफ को ऊपर ले जाएं तो रूट में ही लिख लें, root one minus v plus log of root one plus v minus log of one plus v square is equal to में इनका लॉग कंबाइन ही कर लेते हैं सी एक्स, है ना। और काफ़ी लंबा क्वेश्चन हो गया, बहुत लंबा क्वेश्चन हो गया सिर्फ इस पार्शियल की वजह से। सो, इन तीनों लेफ्ट साइड में ये जो तीनों लॉग्स हैं इनको कंबाइन करें तो जो प्लस वाले हैं वो तो क्या करेंगे मल्टीप्लाई, और वो भी न्यूमरेटर में, और जो माइनस के बाद वाला है वो आ जाएगा डिनोमिनेटर में, ठीक है। और इज इक्वल टू में हमारे पास देखिए क्या है, लॉग ऑफ सी एक्स, दोनों तरफ लॉग से लॉग कैंसिल कर दें, हमारे पास क्या बच गया root of one minus v square, क्योंकि रूट आपस में कॉमन आ गए और one plus v one minus v, और यहाँ हम डिनोमिनेटर में क्या है वन प्लस वी स्क्वायर है, इज इक्वल टू में क्या है सी एक्स। स्क्वेयरिंग बोथ साइड करना चाहे स्क्वेयरिंग कर सकते हैं रूट हटाने के लिए, तो कर ही देते हैं चलिए, और तो कोई क्या ऑप्शन है, या पहले आप ऐसे करना चाहें, मैं इसको दूसरी तरफ ले गया वन प्लस वी स्क्वायर। अब वी की वैल्यूज़ रख देते हैं, देखिए one minus y square upon x square is equal to c x one plus y square upon x square. यहाँ एलसीएम लिया तो क्या आ गया x square, x square minus y square is equal to c x, और यहाँ एलसीएम लिया तो x square, x square plus y square, एक एक्स एक एक्स सॉरी पूरा ही काट दिया मैंने तो एक एक्स कैंसिल कर दिया, और यहाँ रूट सेपरेट किया तो न्यूमरेटर में रूट अलग सेपरेट हो गया, डिनोमिनेटर में एक्स स्क्वायर का रूट एक्स बचा, और यहाँ c x square plus y square upon में क्या है एक सिंगल एक्स, वो सिंगल एक्स भी आपस में कैंसिल हो गया। तो फाइनली हमारे पास कुछ ऐसी सी सिचुएशन बच रही है, root of x square minus y square is equal to c x square plus y square. अब आप रूट हटाना चाहें तो स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर सकते हैं, तो x square minus y square, squaring किया तो c square and x square plus y square का होल स्क्वायर ये बन गया है। क्लियर?
तो इसी के साथ हमारा फिफ्टींथ क्वेश्चन काफ़ी लंबे समय के बाद, ऐसा लगता है पता नहीं कब से इस क्वेश्चन को करते आ रहे हैं, आखिरकार कंप्लीट हो चुका है। होपफुली आपको क्वेश्चन समझ आए होंगे आज के जो पांच क्वेश्चन हमने किए हैं। कंटेंट अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी कुछ ना कुछ बेनिफिट हो। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चंस के साथ।